हेलो हेलो, लाइन कट गया है, माइक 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 ठीक कीजिए। नहीं नहीं, माइक ठीक करो। माइक माइक फोन है, दोनों खराब है। दोनों कट गए। माइक बोलिए ना, माइक। हेलो हेलो हेलो।
नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news, मैं हूं दिव्यांशु। आरजेडी ऑफिस में आज एक अजीबोगरीब वाकया हो गया जब tejashwi yadav मंच पर भाषण देने पहुंचे, माइक ही खराब हो गया। काफी देर तक तेजस्वी माइक माइक चिल्लाते रहे और अंत में थक हार कर वो बैठ गए। लाइव चल रहा था कार्यक्रम, वो लाइव भी रोक दिया गया। जो Abhay Kushwaha है, जो सांसद हैं आरजेडी के, वो माइक ठीक करते हुए नजर आए। बड़ी ही अजीबोगरीब स्थिति उत्पन्न हो गई मंच पर। दरअसल कार्यक्रम था आरजेडी ऑफिस में, जगदेव प्रसाद के शहादत दिवस पर संगोष्ठी का आयोजन किया गया था। लोकतंत्र और संविधान की रक्षा ये विषय था, उस पर तेजस्वी संबोधन करने आए थे, संबोधित करने आए थे। लालू यादव भी पहुंचे, जगदानंद सिंह भी वहां पर, उन्होंने भी अपने विचार रखे। जब तेजस्वी की बारी आई तो ये वाकया हो गया और काफ़ी ये वाकया जो है वो अपने आप में काफ़ी चौंकाने वाला है, क्योंकि जब तेजस्वी बोलने आए तो माइक ख़राब हो गया और काफ़ी देर तक तेजस्वी माइक माइक चिल्लाते रहे। लेकिन उसके बाद देखा गया कि Abhay Kushwaha आते हैं, कुछ और लोग आते हैं, माइक ठीक करने की कोशिश करते हैं, लेकिन माइक ठीक नहीं होता है और तेजस्वी बिना बोले ही बैठ जाते हैं। ये वीडियो काफ़ी वायरल हो रहा है जहां पर tejashwi yadav बोलने आते हैं लेकिन बोल नहीं पाते हैं कुछ, क्योंकि माइक ही खराब हो जाता है और आनन फानन में कार्यक्रम को रोक दिया जाता है। खैर, ये तो बात हुई कार्यक्रम की। बात करें अगर बिहार के सियासत की तो इस वक्त बारिश का मौसम है, लेकिन सियासी पारा काफ़ी चढ़ा हुआ है। जी हाँ, लालू यादव लौट आए हैं पटना, सिंगापुर गए थे किडनी ट्रांसप्लांट के बाद हेल्थ चेकअप के लिए, और हेल्थ चेकअप कराने के बाद सिंगापुर से लालू यादव लौट आए हैं, पटना में हैं। बीते दिन वो तेज प्रताप यादव, जो उनके बड़े बेटे हैं, उन्होंने अपने आवास पर एक भागवत कथा का आयोजन करवाया था, जिसमें शिरकत की थी लालू यादव ने। लालू यादव भी भागवत कथा सुनने पहुंचे थे। करीब 20 से 25 मिनट तक उन्होंने भागवत कथा को सुना और उसके बाद मीडिया कर्मियों से भी उन्होंने बात की। तेज प्रताप यादव ने भी बात की। तेज प्रताप यादव का कहना था कि हर साल जो है वो अपने आवास पर भागवत कथा का आयोजन करवाते हैं, इस साल भी करवाया है और सबको निमंत्रण भी दे रहे हैं तेज प्रताप यादव। यहाँ तक कि नीतीश कुमार को भी उन्होंने कहा है कि वो भी आ सकते हैं, वो भी सुन सकते हैं, सब कोई कोई भी अगर भागवत कथा सुनना चाहता है तो वो आ सकता है। अब बात करें करते हैं अगर सियासत की, तो बीती रात को tejashwi yadav ने ओसामा साहब से मीटिंग की है। जी हाँ, देर रात को एक बंद कमरे में मीटिंग हुई है दोनों की। इससे पहले भी आपने देखा था लालू यादव, तेज tejashwi yadav और हिना साहब और उनके बेटे ओसामा साहब की मीटिंग हुई थी।
तो लगातार जो है लालू यादव समीकरण फिट करने में लगे हैं। अभी श्याम रजक ने इस्तीफा दे दिया है आरजेडी से, वो जेडीयू में चले गए हैं और जोड़ तोड़ की राजनीति शुरू हो गई है, क्योंकि अब विधानसभा चुनाव आने वाले हैं। चर्चाएं कई तरह की हो रही है कि नीतीश कुमार फिर से आरजेडी के साथ जा सकते हैं, क्योंकि नफ़ा नुकसान देख रहे हैं नीतीश कुमार और काफ़ी दिनों से चुप भी हैं, चुप्पी उनकी टूट नहीं रही है, मीडिया में कुछ बोल नहीं रहे हैं। लोग ये कयास लगा रहे हैं कि मोदी से नाराज़ हैं, वो मोदी की कार्यशैली से नाराज़ हैं और इसीलिए चुप हैं और मौके का इंतजार कर रहे हैं। हो सकता है बरसात के बाद जो है नीतीश कुमार वो मोदी सरकार पर बिजली गिरा दें, ऐसी संभावना है। लोग चर्चा कर रहे हैं, पटना से लेकर दिल्ली तक ये चर्चा तेज है कि नीतीश कुमार कुछ बड़ा करने वाले हैं, क्योंकि आने वाले जो विधानसभा चुनाव हैं उसमें समीकरण फिट नहीं बैठ रहा है बीजेपी के साथ, क्योंकि बीजेपी ने अपना जो है वो एग्रेसिव हिंदुइज्म का जो है एजेंडा वो अपना लिया है। क्योंकि और ये भी लोग कह रहे हैं कि आने वाले सितंबर या अक्टूबर में मोदी सरकार जातिगत जनगणना को लेकर कोई बड़ा फैसला ले सकती है, लेकिन इसके बावजूद ये बातें चल रही है कि लालू के साथ नीतीश जा सकते हैं एक बार फिर से और विधानसभा चुनाव वो लालू के साथ ही लड़ेंगे। क्योंकि 2015 और 2020 को अगर आप देखें, 2015 में लालू के साथ नीतीश ने चुनाव लड़ा था, वहां पर स्ट्राइक रेट नीतीश का काफ़ी बेहतरीन रहा था, लेकिन वहीं जब बीजेपी के साथ नीतीश कुमार लड़े तो हालत पतली हो गई थी। तो और जो एक आइडियोलॉजिकल लड़ाई है बीजेपी के साथ, जो मोदी की बीजेपी है उसके साथ, अटल की बीजेपी से अलग आ, समीकरण था नीतीश का, लेकिन नीतीश को यह डर है कि 17 से 18 परसेंट जो मुस्लिम वोटर्स हैं बिहार में, कुछ परसेंटेज जिसमें नीतीश को वोट करते हैं, वो कहीं हाथ से ना निकल जाए बीजेपी के साथ रहते हुए, क्योंकि बीजेपी ने अब अपना एग्रेसिव हिंदुइज्म का एजेंडा जो है वो अपना लिया है। आ, मोदी कुछ और कहते हैं लेकिन उनके चाणक्य अमित शाह कुछ और कहते हैं, योगी आदित्यनाथ को आप जानते हैं कि किस तरीके से बयान देते हैं। वहीं बिहार की बात करें तो गिरिराज सिंह हैं, नित्यानंद राय हैं, तो ये सब एग्रेसिव हिंदुइज्म वाले हैं जहां पर नीतीश फिट नहीं बैठ रहे हैं। और नीतीश को ये भी डर है कि उनकी पार्टी भी ना टूट जाए, जिस तरीके से ललन सिंह की नज़दीकी बढ़ रही है बीजेपी से, उससे भी वो खफा हैं। और अभी देखा है आपने किस तरीके से केसी त्यागी ने भी इस्तीफा दिया है। खैर, हम बात इस पर अभी नहीं कर रहे, बात कर रहे हैं आरजेडी के कार्यक्रम की, जहां जगदेव प्रसाद के शहादत दिवस पर संगोष्ठी का आयोजन हुआ था। लोकतंत्र और संविधान की रक्षा ये विषय पर तेजस्वी को संबोधित करना था, लेकिन संबोधन से पहले उनका माइक खराब हो गया और अजीबो-गरीब स्थिति उत्पन्न हो गई मंच पर। ये वीडियो काफ़ी वायरल हो रहा है, जहां पर tejashwi yadav मंच पर पहुंचते हैं और माइक खराब हो जाता है, कुछ तकनीकी समस्या आ जाती है और तेजस्वी काफ़ी देर तक खड़े रहते हैं, माइक माइक चिल्लाते रहते हैं, लेकिन माइक ठीक नहीं होता है और अंत में थक हार कर तेजस्वी अपने अपने सीट पर बैठ जाते हैं। और उसके बाद देखा जाता है कि Abhay Kushwaha जो सांसद हैं वो वहाँ पर आते हैं, माइक ठीक करने की कोशिश करते हैं। हालांकि बाद में कार्यक्रम फिर से शुरू हो जाता है, माइक ठीक हो जाता है।
तो फिलहाल के लिए इतना ही। तमाम अपडेट्स आपको हम देते रहेंगे। बने रहें darsh news के साथ।